नमस्कार दोस्तों, आज फिर आपके साथ उपस्थित हैं एक और नई कहानी लेके हमारी Dastaan series में। और कहानी सुनाने से पहले मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूँ। बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि आप दाऊद इब्राहिम पे स्टोरी करिए। मैंने हमेशा कहा कि दाऊद इब्राहिम पे स्टोरी जो है हर न्यूज़ चैनल कर चुका है, कभी उसकी फ़ोन कॉल, कभी उसकी रिंगटोन की कहानी, कभी दाऊद इब्राहिम के फैमिली की कहानी। तो दाऊद इब्राहिम सबसे ज़्यादा कवर किया जा चुका है। मैंने जो डी गैंग से शुरू किया कहानी जो कवर की, वो मैंने डी गैंग के लोगों पे कवर की जो मीडिया में नहीं आई, विद एक्सक्लूसिव पेपर्स जो मैंने आपको हमेशा दिखाए। तो जो भी ये कह रहा है कि दाऊद इब्राहिम की कहानी सुनाई है, तो दाऊद इब्राहिम सबसे ज़्यादा मीडिया में कवर्ड हुआ हुआ डॉन है, तो उसके बारे में एक्सक्लूसिवली क्या सुना है ये मेरे को नहीं समझ आपता आ पाता है। तो इसलिए मैं दाऊद इब्राहिम की स्टोरी नहीं करना चाहता हूँ। यही बात मनिया सुर्वे के लिए भी मैं कहना चाहता हूँ कि मनिया सुर्वे पे ऑलरेडी फिल्म बन चुकी है, तो मैं क्या कहानी सुनाऊँ। कुछ एक्सक्लूसिव डिटेल्स निकालने में बहुत टाइम लगता है और उससे बेटर है कि हम दूसरी stories सुनाएं। दूसरी तरफ हम बहुत ही जल्द एक और stories Dastaan में लेके आएंगे जो कि एनकाउंटर के ऊपर होंगी, कि जो पुलिस ने एनकाउंटर्स किए वो किस तरीके से किए, किस तरीके से प्लान किए, खासकर mumbai और साउथ का। उसके अलावा बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं चैनल पे कि आप stories जल्दी जल्दी लाइए। तो चैनल है ये हमारा Mowgli Productions, जो एक चैनल है, इसमें हर तरीके का कंटेंट है। Dastaan जो है वो एक चैनल का एक सीरीज़ है। उसके अलावा हमारे बहुत सारे एपिसोड्स हैं, जैसे कैमरे के रिव्यू को लेके, फोटोग्राफी को लेके, travel को लेके, फूड को लेके। तो ये चैनल है, तो आप ये मानिए कि आपको stories के लिए थोड़ा वेट करना पड़ेगा और जैसी स्टोरी आएगी वो आप अपनी पसंद की stories देख सकते हैं, क्योंकि चैनल होने के नाते हमारी ये ड्यूटी बनती है कि हम हर सब्सक्राइबर के लिए, हर व्यूअर के लिए जो है आपका कंटेंट दें। तो मेरा यही निवेदन है कि आप सब लोगों से कि थोड़ा संयम रखा करें, stories आएंगी, stories बंद नहीं होंगी Dastaan series की। कोशिश हम यही करेंगे कि जितनी हम ज़्यादा stories कर सके उतनी करेंगे। और बहुत ही जल्द आप जो हैं Dastaan series में नए एंकर से मिलेंगे, क्योंकि मैं टाइम नहीं दे पाता हूँ स्टोरी सुनाने में, क्योंकि मेरे को और भी stories के लिए investigation और लोगों से बात करना, मिलना, इन्फॉर्मेशन निकालने में मुझे बहुत टाइम लग जाता है। तो वो जो टाइम है दूसरा एंकर उसको आ, कोशिश करेगा कि जब मैं नहीं हूँ तो वो स्टोरी आपको सुनाए। दूसरी तरफ हम एक बहुत जल्दी ही कुछ नए पासपोर्ट्स की कॉपी दिखाएंगे मोस्ट वांटेड की, जिसको हम निकालने में लगे हुए हैं और बहुत जल्दी मुझे उम्मीद है कि वो पासपोर्ट्स की कॉपीज़ हमें मिल जाएंगी। और दूसरी तरफ कुछ एक्सक्लूसिव पिक्चर्स भी हम लेके आने वाले हैं, एक साउथ ईस्ट माफिया के डॉन की, जिसके खिलाफ रेड कॉर्नर नोटिस है। तो बहुत जल्दी ही आप लोग जो हैं बहुत कुछ देखने वाले हैं Dastaan series में नया। तो चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी।
आज की जो कहानी है वो shahid azmi के मर्डर की कहानी है। तो shahid azmi का मर्डर कैसे प्लान हुआ, किसने प्लान किया, ये बताने से पहले मैं आपको shahid azmi के बारे में एक थोड़ी सी डिटेल देता हूँ जिससे आपको एक आइडिया मिले क्यों उसका मर्डर प्लान हुआ। पहला, shahid azmi जो है आजमगढ़ डिस्ट्रिक्ट जो यूपी का है वहाँ से मूल निवासी रहा और इसके जो फादर थे वो वहाँ से शिफ्ट हुए, कहते हैं mumbai शिफ्ट हुए और वहाँ पे उन्होंने इलेक्ट्र-, इलेक्ट्रीशियन की एक शॉप खोली shahid azmi के फादर ने। और shahid azmi के फादर जो थे वो बहुत ही कम आयु में, आ, उनका देहांत हो गया, उनकी डेथ हो गई। और shahid azmi उस समय कहते हैं कि बहुत छोटा, आ, लड़का था। जब shahid azmi, आ, ब-, आ, 14 या 15 साल का था 1992 के आसपास, तो shahid azmi को अरेस्ट किया गया था mumbai राइट के, अ, में पार्टिसिपेट करने के लिए और उसको जेल भेजा गया था। तो जो जेल भेजा गया था उसमें, आ, उसके खिलाफ कोई चार्जेस नहीं बन पाए और दूसरी तरफ, अ, चार्जेस नहीं बन पाए तो उसको एक तो, अ, आयु कम होने की वजह से, नाबालिग होने की वजह से और उसके खिलाफ सबूत ना होने की वजह से उसको बाइज्जत बरी कर दिया गया। जब थोड़ी सी और उसकी, अ, उम्र बढ़ी तो कुछ लोग मीडिया रिपोर्ट्स ये भी कहती हैं, कुछ लोग ये भी कहते हैं कि shahid azmi जो है कश्मीर गया था, पीओके गया था वहाँ पे ट्रेनिंग लेने मिलिटेंट ग्रुप की, और उसके बाद उसको अरेस्ट किया गया टाडा के तहत कि जो टेररिस्ट के ऊपर जो, अ, एक लॉ है हमारा टाडा, उसके तहत अरेस्ट किया गया कि उसने प्लानिंग की है कुछ लोगों को मर्डर करने की, पॉलिटिशियन की, उसमें से कुछ शिवसेना के भी नेताओं का नाम आया था, तो वो टाडा के तहत जो है उसको अरेस्ट किया गया और उसको जेल भेजा गया। 6 साल वो जेल में रहा, उसको तिहाड़ जेल में रहा और तिहाड़ जेल के दौरान जो है उसने, अ, अपनी पढ़ाई पूरी की, फिर लॉ पूरा किया, बाहर निकल के उसने लॉ की प्रैक्टिस शुरू की। अब जब shahid azmi ने लॉ की प्रैक्टिस शुरू की तो उसने जो है जितने भी केसेस लिए वो वो केसेस लिए जो टेरर अक्यूज थे। उसका ये कहना था कि हर आदमी जो है टेरर अक्यूज नहीं होता, वो टेररिस्ट नहीं होता है, पुलिस उसको उन लोगों को फंसाती है, झूठे केस बनाती है, तो मेरा काम है उन लोगों को बचाना। तो अब तक जो था, जब तक वो जीवित था तो तब तक उसने 17 लोगों को बाइज्जत बरी कराया था टेरर चार्जेस से। दूसरी तरफ, अ, मैं आपको एक बताता हूँ कि जब, अ, इसने जो जो केसेस लिए shahid azmi ने, वो थे 26/11 का जो mumbai पे अटैक हुआ था ताज होटल पे, 2002 में घाटकोपर में बॉम्बिंग हुई थी, उसके एक्यूज को बचाने के लिए उसने केस लिया था। 7/11 mumbai, अ, ट्रेन ब्लास्ट हुआ था 7/11, तो उसमें भी, अ, जो अक्यूज थे उसकी तरफ से जो वकील था वो shahid azmi था।
2006 में एक औरंगाबाद में आर्म्स का एक केस हुआ था, उसमें जो था shahid azmi उसकी तरफ से वकील था। और 2006 में मालेगांव में बॉम्बिंग हुई थी, उसमें भी जो उनकी तरफ से जो वकील था वो shahid azmi ही था। अब shahid azmi ने जितने भी केसेस लिए वो टांडा के जो टेरर अक्यूज थे उन्हीं के लिए, और कुछ बहुत सारे जैसे मैंने बताया 17 लोगों को उसने जो है बाइज्जत बरी भी कराया। ये बात जो है shahid azmi की, ये जो बात है ये बहुत से लोगों को बुरी लगती थी कि shahid azmi जो है टेरर अक्यूज को की तरफ से केसेस लेता है और उनको बचाता है। तो एक तरफ जो दो हिस्सों में लोगों का धड़ बढ़ गया था, एक था कि जो shahid azmi को सपोर्ट करते थे और एक धड़ था जो shahid azmi को जो है बिल्कुल सपोर्ट नहीं करता था और कहता था कि ये जो है जो shahid azmi कर रहा है वो बहुत ही गलत कर रहा है। तो ये भी कुछ लोग बताते हैं कि कोर्ट में अंदर और कोर्ट के बाहर shahid azmi को टेररिस्ट लॉयर कहा जाता था, कि टेरर का आतंकवादियों का वकील कहा जाता था। तो जो दो धड़ थे वो आपस में एक परस्पर विरोधी हो गए, एक सपोर्ट वाले और एक दूसरी तरफ नॉन सपोर्टर जो shahid azmi के खिलाफ थे। इसी बीच में अब आता है underworld, कि underworld ने इसकी कैसे मर्डर की प्लानिंग की। अब इस पे चलते हैं। तो एक ये जो मिड 2000 था, मिड 2000 में क्योंकि 94 में chhota rajan अलग हुआ था और एक जो मीडिया में और सब जगह न्यूज़ आई कि underworld भी जो है बहुत ज़्यादा देशभक्ति की तरफ बढ़ रहा है और जो टेरर अक्यूज्ड है 93 बॉम्ब ब्लास्ट के उसको chhota rajan ख़त्म कर रहा है। और कुछ मीडिया रिपोर्ट्स ये कहती थी एजेंसी जो हैं chhota rajan को यूज़ करके टेरर 93 बॉम्ब ब्लास्ट के लोगों को ख़त्म कर रही है। तब यहाँ पे underworld की एंट्री होती है। तो जो लोग shahid azmi के खिलाफ थे उसमें से एक धड़ जो है underworld भी था। underworld में भी एक तरफ ये होना शुरू हुआ था कि हम देशभक्त डॉन हैं, तो जो लोग अपने आप को एक इस्टेब्लिश करना चाहते थे कि हम देशभक्त डॉन हैं, तो उनको सॉफ्ट जो टारगेट लगा वो shahid azmi लगा कि हम कर सकते हैं। तो सबसे पहले कुछ लोग तो ये भी कहते हैं कि इसके लिए बहुत ज़्यादा फंडिंग इकट्ठी हुई थी और वो डिफरेंट डिफरेंट डॉन्स के पास गई थी वो फंडिंग जो है, और उसमें से जो है आ, आ, कई सारे डॉन्स का इन्वॉल्वमेंट था इसको मारने के लिए। तो अब चलते हैं कौन-कौन लोग इसमें इन्वॉल्व हुए और कैसे प्लानिंग की गई। तो सबसे पहले जो ये केस गया वो ravi pujari पे गया, क्योंकि ravi pujari जो है 2009-10 के आसपास अपने आप को बहुत ही लोगों को फ़ोन करके और सब करके कि मैं एक देशभक्त डॉन हूँ, मैं देश के लिए के खिलाफ जो लोग बोलेंगे मैं उनको ख़त्म करूँगा, दाऊद के लोगों को ख़त्म करूँगा। तो कहते हैं कि Ravi Pujari को ये केस shahid azmi के मर्डर का केस जो है दिया गया और ravi pujari ने एक से दो साल उस केस में लगा दिए, मतलब कि प्लानिंग करने में, और जिस लोगों ने अप्रोच किया अभी तक ये नहीं पता चला कि कौन-कौन लोग जो थे अप्रोच हुए थे और कितना पैसा जो है ravi pujari को दिया गया। तो एक दो साल ऐसे ही बीत गए और ravi pujari हमेशा ये कहता रहा कि नहीं अब करेंगे, दो, दो दिन बाद करेंगे, दस दिन बाद करेंगे, और एक से दो साल बीत गए। तो देशभक्त भी डॉन बनना चाहता था ravi pujari, इसके लिए उसने shahid azmi के मर्डर का केस लिया कि अगर मैं shahid azmi को मर्डर कर दूंगा जो कि एक टेरर अक्यूज को बचाता है तो मैं बहुत बड़ा डॉन बन जाऊंगा, देशभक्त डॉन बन जाऊंगा और chhota rajan की जगह लेने के काबिल हो जाऊंगा। तो इस वजह से ravi pujari ने वो केस लिया मर्डर करने का, लेकिन उसमें वो सक्सेसफुल नहीं हो पाया। अब इसी के बाद जो है ये केस जो है, मतलब shahid azmi के मर्डर की जो प्लानिंग है वो अप्रोच होती है chhota rajan को। अब chhota rajan जो है उस नौ या, या दस के आसपास की बात है जब ये केस chhota rajan को दिया गया, तो chhota rajan से सब लोग अलग हो चुके थे। भरत नेपाली, santosh shetty, vijay shetty, फरीद तानाशाह साथ में था संतोष आई मीन chhota rajan के, लेकिन बाकी सब लोग अलग हो चुके थे। तो जब बाकी सब लोग अलग हो चुके थे तो chhota rajan को भी ये काम कराने में परेशानी आई क्योंकि उसके पास लोग नहीं थे। अब जब लोग नहीं थे तो chhota rajan भी इस तरीके से प्लानिंग नहीं कर पाया, क्योंकि बीच में एक कई बार जो है chhota rajan खुद ही फ़ोन कॉल करता था आ, दूसरे लोगों को कि भाई आ, तुम इस काम में मत पड़ो, ये मेरी ज़मीन है, कुछ ऐसा करके किस्सा वो हमेशा खुद फ़ोन करता था। क्योंकि हम जनरली क्या होता था, जितने भी बड़े डॉन होते हैं एक स्केल पे पहुंचने के बाद वो डायरेक्ट कॉल नहीं करते हैं, वो अपने साथ के लोगों से कॉल करवाते हैं। तो जब chhota rajan अलग से सब लोग अलग हो गए थे तो chhota rajan जो है सब खुद ही लोग खुद ही लोगों को फ़ोन करके धमकाना शुरू करता था। ऐसा ही एक फ़ोन कॉल मैं आपको अब सुनवाता हूँ।
हाँ।
हाँ कौन बोल रहा है?
कौन? राजेश बोलता हूँ।
राजेश नाना बोल रहा हूँ, chhota rajan बोल रहा हूँ।
हाँ कौन?
राजन बोल रहा हूँ, chhota rajan बोल रहा हूँ।
हाँ बोलिए।
क्या हुआ, वो खिमजी को पैसा दिए कि नहीं?
अ, खिमजी को काय का पैसा देने का भाई?
अरे वो जमीन का जो सौदा हो गया था वो
भाई उसको हमारा कुछ देने का ही नहीं है, उसका कुछ पैसा ही नहीं निकलता है भाई। हमने तो जमीन किसी और से खरीदा है।
किससे खरीदा?
वो जो मेन ओनर है, लीगल ओनर है, उससे के पास से लिया है भाई।
तुम लोग ज्यादा समझ में आ रही तुम लोग के?
नहीं भाई, लेकिन उसको कुछ वो कभी मीता सिंह आके पैसा मांगती है, कभी वो खिमजी पैसा मांगता है भाई, उसका कुछ
वो गीता सिंह गई खड्डे में, मेरा वो खिमजी मेरा आदमी है,
नहीं लेकिन भाई कुछ
उसको पैसा पहुंचा दे, नहीं तो मार डालूंगा।
नहीं भाई, लेकिन उसको कुछ देने का निकलता नहीं है तो।
खिमजी मेरे लिए काम कर रहा है, मेरा वो कर रहा है, तो जरा भी अभी नाटक करेगा ना तो मार डालूंगा।
लेकिन भाई उसका कुछ निकलता नहीं है भाई, मैं गरीब आदमी हूँ, वो जबरदस्ती पैसा मांगे।
मैं गया तो खिमजी को पैसा पहुंचा, वो खिमजी मेरे लिए काम कर रहा है और मेरे को पैसा मिलने वाला है वो।
नहीं लेकिन भाई मेरी बात तो सुनो आप भाई, वो मैं देखो भाई गरीब आदमी हूँ, दुनिया भर का कर्जा लेके मैंने जगह।
देवनार में जा, गरीब नहीं तो
नहीं नहीं भाई, हेलो, आपके सामने क्या को झूठ बोलेगा भाई, उसका कुछ पैसा ही नहीं निकलता भाई। खिमजी, खिमजी का कुछ संबंध
खिमजी को पैसा दे, नहीं तो बच्चे तू मरेगा, ये ध्यान में रखना। खिमजी मेरा आदमी है, मेरे को, मेरे लिए काम कर रहा है, तू उसको पैसा दे दे, नहीं तो तू दो दिन में समझ जा, तू सोच के बोल, नहीं तो तेरी मैं मार।
भाई लेकिन ऐसा मत करो भाई, गरीब आदमी हूँ भाई।
तू आप समझ जा तू बस।
भाई, भाई सच्ची में भाई मेरी बात,
पैसा दे। हाँ तो भाई तू समझ जा, कहाँ खिमजी को जरा भी होएगा ना, या पैसा तू नहीं दिया दो दिन में तो समझ जा तू मारूंगा, या तो फिर तू सोच समझ के मेरे को फोन करा दे वापस।
भाई, भाई मेरी बात तो सुनेंगे आप जरा।
नहीं, कोई समझने की बात नहीं है,
भाई, भाई, भाई प्लीज मेरी बात तो सुनिए जरा।
नहीं, कोई समझने का नहीं है, तू पैसा दे दे खिमजी को।
भाई दो मिनट प्लीज मेरी बात सुन भाई, बरोबर है
नहीं, नहीं, दूसरा, दूसरा कुछ बोलने का नहीं है मेरे को, तू उसको पैसा दे दे बस।
भाई, आपकी बात बरोबर है, लेकिन मेरी बात तो सुनिए भाई आप। Hello hello.
ये वो फ़ोन कॉल है जिसमें chhota rajan जो है कह रहा है कि मैं नाना बोल रहा हूँ और तू उस लड़के से या उस आदमी से मत पंगा कर या उसको पैसे दे। तो छोटा राज, इससे ये साबित होता है कि chhota rajan के पास लोगों की कमी होनी शुरू हो गई थी और वो खुद ही जो है फ़ोन करके लोगों को धमकाना शुरू कर रहा था। अब जब ये काम chhota rajan से भी नहीं हुआ तो ये काम अब पहुंचता है vicky shetty यानी कि vijay shetty पे। Vijay shetty और यानी कि vicky shetty, ये दो नाम एक ही व्यक्ति के हैं। कुछ लोग vicky shetty कहते हैं, कुछ लोग vijay shetty कहते हैं, लेकिन असली नाम है बालाकृष्णन। तो ये काम अब vijay shetty पे पहुंचता है। तो ये vijay shetty जो है उस समय chhota rajan से अलग हो चुका होता था और जब chhota rajan से अलग हुआ तो इसके साथ भरत नेपाली और santosh shetty भी, ये एक ग्रुप बन गया था इन तीनों का। तो अब इन लोग, इन्हें vijay shetty और santosh shetty, भरत नेपाली को भी chhota rajan से अलग होके अपने आप को एक इस्टेब्लिश करना था। ये मैं ऑनेस्टली कहता हूँ कि गैंग, गैंग वॉर में भी आ, या फिर underworld में भी आपको अपने आप को स्थापित करना बहुत ज़रूरी होता है, इसलिए बहुत सारे चीज़ें की जाती हैं। अब इसके बाद जब ये काम vijay shetty पे जाता है तो vijay shetty, santosh shetty और भरत नेपाली मिलके इसकी प्लानिंग करते हैं। तो santosh shetty का भी इस केस में नाम आया, लेकिन 2014 में santosh shetty को डिस्चार्ज कर दिया गया इस केस से, उसको बाइज्जत बरी कर दिया। लेकिन जो जानकार हैं वो बताते हैं कि santosh shetty ने जो vijay shetty के साथ मिलकर प्लानिंग की वो ये थी कि santosh shetty का जो काम था पूरी डिटेल निकालना shahid azmi की, वो santosh shetty ने की कि कैसा दिखता है, कहाँ रहता है, कहाँ जाता है, किस तरीके से वर्क करता है, वो सारा काम जो है santosh shetty ने किया। अब vijay shetty ने क्या किया, vijay shetty ने लोगों को हायर किया, प्लानिंग की कि कैसे किसको एग्जीक्यूट करना है और कैसे लोगों के पास पैसा पहुंचाया जाएगा। तो इसमें जो मेन लोग जो जुड़े वो चार लोगों का नाम आया। एक का नाम था विनोद, एक का नाम पिंटू, एक का नाम devendra jagtap जिसको जे और डी भी कहते हैं, जे डी, और एक है हसमुख सोलंकी। ये चार जो थे शूटर थे, इनको हायर किया गया। अब इसको हायर करने के पीछे vijay shetty का दिमाग था। vijay shetty ने इसमें जो है जे डी को इस्तेमाल किया।
जेडी को हायर किया और जेडी को हायर करने के पीछे उसका रीज़न ये था कि कुछ साल पहले जब ये santosh shetty, vijay shetty, भरत नेपाली सब chhota rajan के साथ थे, तो जेडी को 1 लाख रुपए chhota rajan ने किसी के मर्डर के लिए दिए थे और उसमें जेडी ने ये गलती कर दी थी कि उसकी जो बंदूक से जो गोली चली, उसके तमंचे से जो गोली चली, वो किसी जिस व्यक्ति को मारना था उसको ना लग के एक पॉलिटिकल वर्कर को गोली लग गई। अब जब वो पॉलिटिकल गोली जो गोली है वो पॉलिटिकल वर्कर को लग गई, तो इससे chhota rajan कहते हैं कि घबरा गया। और chhota rajan ये घबरा गया कि अब पॉलिटिकल इशू हो जाएगा क्योंकि मेरा नाम आएगा तो बहुत नुकसान होगा। तो कुछ लोग कहते हैं कि chhota rajan ने जेडी को मारने का काम दिया कि ये जेडी को कर दो क्योंकि इसकी वजह से पॉलिटिक पॉलिटिकल पॉलिटिकल पर्सन की हत्या हो गई है मिसफायर से, तो अब जेडी को ख़त्म कर दो। जेडी यानी कि devendra jagtap। तो अब इसमें कहते हैं कि vijay shetty की एंट्री होती है तो वो कहता है कि नहीं, chhota rajan से इसको समझा उमझा के कि कहता है कि नहीं इसको मत मारो क्योंकि उसका छोटा सा एक बच्चा है, वो उसका फैमिली ख़त्म हो जाएगी। तो जेडी को कहते हैं कि नाना को समझाने में और जेडी को वहाँ से mumbai से हटाने में vicky shetty यानी कि vijay shetty का हाथ था, उसमें कुछ पैसे भी खर्च होते हैं। अब इसी बीच में ये सब लोग अलग हो जाते हैं, तो vijay shetty फिर जेडी को कांटेक्ट करता है और जेडी से ये कहता है कि आ, कि अब तेरे को ये काम इसलिए करना है कि तुझे देशभक्ति वाला काम है, क्योंकि जो टेरर अक्यूज्ड है हैं उसका खिलाफ जो है shahid azmi जो है उनके साथ जो है आ, केस लड़ता है और उनको जो है कानून से बचा लेता है, और तुझे भी अपना मार्केट वापस बनाना है तो तुझे जो है जेडी को जेडी को जो है shahid azmi का मर्डर करना है। इस तरीके की बातें बोल के जेडी को जो है इंस्पायर किया देशभक्ति का काम करने के लिए, क्योंकि shahid azmi जो है के टेरर अक्यूज को वो बचाता था। shahid azmi के लिए ये भी कहा जाता है कि उसको जो फंडिंग थी वो कुछ बाहर के कंट्रीज से आती थी, जिससे shahid azmi जो है जो टेरर अक्यूज होते थे उनको पैसा देता था और अपनी केस की फ़ीस भी लेता था। तो ये ये बातें जो है underworld में भी बहुत फेमस होनी शुरू हुई कि भाई वो कौन टेरर वकील है जो टेरर अक्यूज को बचाता है और देश के लिए गलत कर रहा है। तो इस तरीके से जो दो धड़ थे वो जो है एक सपोर्ट वाला और एक अगेंस्ट वाला shahid azmi के, वो underworld पे पहुंचता है और इसमें vicky shetty जो है पूरी प्लानिंग करता है। अब प्लानिंग ये हुई कि अब इसको ख़त्म करना है। अब ख़त्म जेडी ने और लोगों को हायर किया और इसमें एक और व्यक्ति का नाम आता है जिसका नाम है राहुल यानी कि राजू। अब ये वो व्यक्ति है जिसकी ना कोई फ़ोटो है ना कोई कोई सैंपल है। अब ये लोग जो थे vicky shetty, santosh shetty और जो भी भरत नेपाली, खासकर vijay shetty यानी vicky shetty, ये जो है हमेशा फ़ोन कॉल जेडी को या किसी को भी जो करता था वो वॉइस से करता था, voice voice over internet protocol जिसको कहते हैं। और जो पुलिस ने उस नंबर्स को ट्रेस किया, जो वॉइस नंबर थे, वो हमेशा जो उनकी आईपी मिली वो यूके, यूएसए, कनाडा में मिली। तो इसलिए उसको कभी vicky shetty को कभी ट्रैक नहीं कर पाए कि वो एग्जैक्टली है कहाँ। इसी बीच में बात आ, आगे बढ़ती है और vijay shetty जो है, जो मैंने अभी नाम बताया, राहुल पुजारी, राहुल तिवारी और राजू नाम से जो है और लोगों को फ़ोन करके बताता है कि ये मतलब कि जो किलर्स हैं और उन कि उसको वो ऐसा दिखेगा shahid azmi और ऐसा दिखेगा। ऐसा राहुल यानी कि राजू जो है उनको पूरी डिटेल देता था और साथ ही साथ एक लाख रुपए भी जेडी को पहुंचाए गए मर्डर करने के लिए और उसके बाद और पैसा। और कहते हैं कि जब ये फ़ोन जाता था तो ये राहुल पुजारी और राजू नाम से जाता था। और कुछ लोग तो ये कहते हैं कि माइंड डाइवर्ट करने के लिए, पुलिस को पुलिस को डाइवर्ट करने के लिए, अगर पुलिस फ़ोन कॉल सुन रही हो या एजेंसी फ़ोन कॉल सुन रही हो तो ये नकली नाम लेके उनको भटकाने का काम किया जाता था। और कहते हैं कि इस इस काम के लिए vijay shetty शायद ने ही शायद खुद अपना नाम राहुल पुजारी, आई मीन राहुल तिवारी और राजू रखा था, जिससे कि पुलिस जो है इस नाम के लोग पर्सन को ढूंढती रहे और इन इनके ऊपर से फोकस हट जाए। तो आप सोचिए कि कितना दिमाग लगाया जाता है किसी भी चीज़ को एग्जीक्यूट करने के लिए, और इन लोगों ने इस तरीके से एग्जीक्यूट मतलब कि नाम तक बदला, बहुत दिमाग लगा के। दूसरी तरफ एक और मैं चीज़ बताता हूँ कि जिस दिन मर्डर करना था उससे कुछ दिन पहले इसी राहुल vijay shetty ने फ़ोन पे जेडी से बात की। उसके बाद फिर जो है राहुल तिवारी यानी कि राजू ने जेडी से बात की और एक ईमेल आईडी दी। वो ईमेल आईडी थी Arthur road twelve at Yahoo dot com. ये ईमेल आईडी जो है मर्डर्स मतलब जो किलर्स थे उनको दी गई और उसका पासवर्ड भी दिया गया। उनको बोला गया कि इस ईमेल आईडी को आप खोलिए, इसका ये पासवर्ड है, इसमें जो है ड्राफ्ट सेक्शन में जाइए, वहाँ पे आपको एक ईमेल मिलेगी, उसमें जो है shahid azmi की फ़ोटो होगी। ये ईमेल दी जाती है, ये ईमेल जो है खोली जाती है, उसमें shahid azmi का फ़ोटो होता है और shahid azmi का फ़ोटो देखने के बाद ये जो चारों मर्डरर हैं, विनोद, पिंटू, देवेंद्र और हसमुख, ये जाते हैं उसके ऑफिस में कुर्ला में और पॉइंट ब्लैंक की दूरी से गोली मार देते हैं। इसके बाद ये लोग अरेस्ट होते हैं। दो लोगों को जो है बरी कर दिया गया है विनोद और पिंटू को, लेकिन जेडी को और हसमुख की जो 2018 में सुप्रीम कोर्ट ने भी बेल रिजेक्ट कर दी थी। तो ये दोनों अभी तक जेल में हैं, जिसका नाम है जेडी और हसमुख, ये दोनों अभी भी जेल में हैं। अब ये मर्डर होने के बाद बहुत हड़कंप मचता है कि एक वकील को जो है मारा गया, लेकिन दूसरी तरफ जो shahid azmi के लोग खिलाफ थे उन लोगों में ये बात हुई कि नहीं, जो हुआ वो सही हुआ, और उसके बाद जो है कि ये देश के लिए काम हुआ। तो अपना मतलब कि underworld भी देशभक्ति के नाम पे जुड़ता है और बहुत सारे ग्रुप्स जो हैं underworld को भी देशभक्ति के नाम से इस्तेमाल करते हैं। तो इसमें जो है जो लोगों ने ये काम आउटसोर्स किया, ये कौन लोग थे ये आज तक नहीं पता चला है, लेकिन इस shahid azmi की मर्डर के पीछे जो कहते हैं कि दिमाग था वो vicky shetty यानी vijay shetty का था। अब मैं आपको vijay shetty की बात चली है तो vijay shetty के ऊपर भी हम बहुत सारे Dastaan की stories में हम करेंगे, क्योंकि बहुत सारे केसेस में उसका नाम आया था। एक था काला घोड़ा, एक था मिलन होटल सांता क्रूज वाले केस में मर्डर में, एक अकबर लाला, इस तरह के बहुत सारे केसेस हैं जिसमें vijay shetty का नाम आया है और हम उनकी डिटेल्स भी आपके सामने बहुत जल्दी प्रस्तुत करेंगे। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आज की स्टोरी जो है आपको पसंद आई होगी और मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों की होली जो है बहुत अच्छी बीती होगी और आपने होली बहुत इन्जॉय की होगी। मेरा dastaan series में का फोकस यही यही रहता है कि हम जितने ज़्यादा एक्सपोजेस कर सकें वो उतने एक्सपोजेस करें। और जाने से पहले मैं उन लोगों का धन्यवाद देना चाहता हूं जिन्होंने हमें Crowdfunding में सपोर्ट किया और चार अब तक जो है पांच लोग जुड़ चुके हैं क्राउड फंड से हमें सपोर्ट में, उन लोग उनका बहुत बहुत धन्यवाद। मनोज जी एक हैं हमारे नए सब्सक्राइबर, उनका बहुत बहुत धन्यवाद। उस्मान आपका बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत सारे लोग हैं जो हमें, जो पांच लोग हैं जिन्होंने हमें Crowdfunding में सपोर्ट की है, उसका बहुत बहुत धन्यवाद। और जल्दी मिलेंगे अगले episode में। अगला episode जो होगा वो सत्या का होगा, तो वेट करिए, मिलते हैं अगले episode में।